संचिदत कैंसर की इलाज के लिए अमेरिका जाने की तैयारी कर रहे हैं लेकिन इससे पहले वो अपनी फिल्म सडक 2 के अधूरे काम पूरे करेंगे कहा जा रहा है कि अगले सब्ता तक वो अपने फिल्म में बचे हुए काम को खत्मे कर लेंगे संचिदत ने सोचल मीडिया पर अनाउंस भी किया था कि वो मेडिकल ट्रीट्मिन के लिए कुछ दिनों का ब्रेक ले रहे हैं रिपोर्ट्स की माने तो सडक 2 में उनके हिस्ते की डबिंग का कुछ काम अधूरा है जिसे खत्म करके वो अपने इलाज के लिए रवाना होंगे कहा जा रहा है कि अगले सब्ता तक दबिंग का काम खत्मे कर लिया जाएगा और उसके बाद वो मेडिकल ब्रेक पर चले जाएंगे बता देगी सडक 2 इसी महीने के अंत में 28 अगस्त को रिलीज होगी पिछले शनिवार यानी 8 अगस को लिलावती अस्पताल में भरती हुए थे संजदत गले में लिक्विड जमा हुआ था जिसकी वज़े से उने सांस लेने में तकलीफ हो रही थी ऐसा शक था कि कहीं कोरोना ना हो लेकिन ये टेस्ट भी नेगिटिव आया वो घर आ गए और सुमवार को उनके टेस्ट रिपॉर्ट ने एक बुरी खबर से सबकों चौका दिया संजदत इस वक्त स्टेज 4 लंग कैंसर से जूज रहे हैं वहीं संजदत ने अपने सोचल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट भी किया था कि वो कुछ दिन ब्रेक ले रहे हैं रिपॉर्ट थी कि उनको स्टेज 3 कैंसर है लेकिन हॉस्पिटल सोर्स ने इस बात को कंफिर्म किया कि संजदत का लंग कैंसर चौथी स्टेज पर पहुंच चुका है फिल्म फेर की रिपोर्ट की मताबिक सोर्स ने ये बात कन्फर्म की थी कि संजे का उक्सिजन लेवल बहुत कम था उनके फेवडों में फ्लुएट जमा हो गया था और इस वज़ा से वो सांस नहीं ले पा रहे थे फ्लुएट सांपल टेस्टिंग के लिए गया था और डॉक्टर ने बताया कि टीबी या कैंसर हो सकता है वही मानित अदत की तरफ से बुद्वार को स्टेटमेंट आया था कि संजू फाइटर है कहा जा रहा है कि संजदत अपना इलाज कराने के लिए यूएस जा रहे है रिपोर्ट्स की माने तो उन्हें स्टेज फोर कैंसर है जब ये बात से लप्स को पता चली तो उन्होंने संजे का हाल जाना इस बीच रन्वीर और आलिया भी संजे के मुंबई वाले घर पहुचे रन्वीर और आलिया एक साथ कार से संजे के घर उनसे मिलने गए थे खबरों की माने तो संजेदत तीन महिने के लंबी ट्रीटमेंट के लिए जाएंगे इसके बाद वो फिल्म केजियेफ चाप्टर टू की शूटिंग चुरू करेंगे बताया जा रहा है कि अभी संजे को अपने छोटे बच्चों की चिंता हो रही है जो अपनी मा माने तादत के साथ दुबई में है बात करें आलिया की तो वो जल्दी सडक टू में नज़र आएंगी जिसमें संजदत एहम रोल में है ये पहला मौका है जब संजे और आलिया किसी फिल्म में साथ दिखेंगे बात करें रणवीर कपूर की तो उन्होंने संजदत की ही बायो पिक संजुकर के काफी सुर्ख्यां बटोरी थी इस फिल्म को क्रिटिक्स के साथ साथ दर्शकों ने भी खुब सराहा था फिल्म ने बॉक्स आफिस पर रिकॉर्ड तोड कमाई की थी वेल हम भी यही दुआ करते हैं कि संजदत कैंसर जैसी बीमारी को मात देकर जल दी ठीक होकर लॉट आएं बीर रपोर्ट नवभारत ताइंस